Alright, so today is the day two of self transformation mastery. अभी हम लोग शुरुआत करने जा रहे हैं। सबसे पहले तो आप सभी को तहे दिल से वेलकम करना चाहूंगी, क्योंकि आज आपने डिसीजन लिया इस ट्रेनिंग प्रोग्राम को अटेंड करने का। कल हमारा डे वन हुआ और हमने बहुत सारी चीजें सीखी, राइट? टोटल थ्री क्वालिटीज के बारे में हमने सीखा कि अगर वो हमारे अंदर आ जाती है, जिसके ऊपर अगर हम फोकस करने लग जाते हैं, बहुत सारी चीजों को अगर हम अप्लाई करने लग जाते हैं, तो हमारे जीवन में हम लोग ट्रांसफॉर्मेशन ला सकते हैं। कल हमने सीखा कि एग्जैक्टली चेंजेस और ट्रांसफॉर्मेशन में क्या डिफरेंस होता है। अभी तक हम लोग जो भी कर रहे थे कहीं ना कहीं चेंजेस के लिए वर्क कर रहे थे, बट आज कल का जो सेशन किया और आने वाला जो कल का सेशन है, ये this is the three days boot camp, right? So इन तीन दिनों के दौरान आज के बाद और कल के बाद जो भी हम डिसीजन लेंगे, हम लोग वर्क करने वाले हैं, हम लोग काम करने वाले हैं पूरी तरह से ट्रांसफॉर्मेशन के लिए। आज के बाद हम जो भी सोचेंगे उसमें हमेशा हंड्रेड परसेंट ट्रांसफॉर्मेशन कैसे ला सकते हैं उस बारे में हम प्रयास करेंगे। Are you ready with me? Come on, are you ready with me? Thank you, thank you so much. आज का सेशन बहुत ही पावर पैक रहने वाला है, तो मैं चाहती हूँ कि आपका फुल्ली अटेंशन यहाँ पर रहे। ये जो है वीडियो रिकॉर्ड हो रहा है और ये यूट्यूब पे भी रिकॉर्ड जो है ये अपलोड हो जाएगा। सो मेक श्योर कि आपके कैमरेज भी ऑन रहे ताकि बाकी के लोग भी आपको देख सके। So come on, each and every one be excited and smile रखिए चेहरे पर ताकि बाकी लोग भी आपसे इंस्पायर हो सके कि उन लोग अगर लाइव सेशन में होते तो उनको बहुत मजा आया होता। सो चलिए आगे बढ़ते हैं। जैसे कि कल हमने बात की थी, नंबर वन जो हमने बात की थी फोकस के बारे में। हमारे लाइफ में फोकस का रहना बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है। यस और नो? यस और नो गाइस? जैसे कि मैं आपको यहाँ पर सबसे पहले तो अप्रिशिएट करना चाहूंगी दिल से। क्यों? क्योंकि आप लोग सुबह सवेरे छह बजे उठकर सेशन अटेंड कर रहे हैं। दैट्स वंडरफुल, राइट? अपने लिए जोरदार तालियां, कम ऑन, अपने लिए जोरदार तालियां दोस्तों, क्योंकि ये कोई भी असफल इंसान कभी नहीं कर सकता। यस और नो? कभी नहीं। एक तो उसके पास बहाना होगा कि नो मैम मैं नहीं उठ सकता सुबह, आई एम सो सॉरी, मेरे लिए पॉसिबल नहीं है, मैं अगर उठूंगा तो मेरी तबीयत खराब हो जाएगी and all the things. But जो सफल इंसान होता है, जिसे कुछ ना कुछ करना होता है लाइफ में, वो कभी बहाना नहीं देता है। यस और नो? सही बोल रही हूँ, right? So you have taken the decision कि आज आपको यहाँ पर सेशन अटेंड करना है, right? So you are wonderful people. अपने आप से कहें yes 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 I am wonderful, yes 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 I am wonderful. Come on, अपने आप को अप्रिशिएट करना ये एक प्रकार की क्वालिटी होती है गाइस। ओके, ऐसे करेंगे yes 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 I am wonderful, yes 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 I am wonderful. चलो एक एक्टिविटी करते हैं शुरुआत में।
जैसे मैंने आपको बताया वैसे ही आपको करना है। Yes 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 I am wonderful. Okay, अपने आप को शाबाशी देना है और बोलना है yes I am wonderful, yes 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 I am wonderful. Okay, अपने आप को अनम्यूट करेंगे and 1 2 3 and start. Come on.
Yes, yes, yes,
Yes, yes, I'm wonderful.
Wonderful.
Yes, yes, I'm wonderful.
Yes, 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 I'm wonderful. Yes, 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 I'm wonderful.
Yes, yes, yes,
Yes, yes, I'm wonderful.
से।
Yes, yes,
I'm wonderful.
Yes, I am wonderful.
Yes, yes, I'm wonderful.
Yes, I am wonderful.
Yes, yes, I'm wonderful.
Yes, yes,
Yes, I'm wonderful.
yes, yes,
Yes, I'm wonderful.
Yes, I am wonderful.
Yes, I'm wonderful.
Wonderful.
Yes, yes, I'm wonderful.
Wonderful.
Yes,
Yes, yes, yes, I'm wonderful.
Yes, I'm wonderful.
Come on. Yes, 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 I'm wonderful. Yes, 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 I'm wonderful. Yes, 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 I'm wonderful. Yes, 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 I'm wonderful.
Yes, yes, I'm wonderful. Yes, yes, I'm wonderful.
Yes, yes, I'm wonderful.
Wonderful.
Yes,
Yes, yes, yes.
Fantastic, awesome, जोरदार तालियां। दिस इज रियली वंडरफुल कि morning में उठते बराबर हम अपने आप को अप्रिशिएट करें, राइट? ये मैंने अपने लाइफ से सीखा है। अभी से जो भी सेशन में मैं आपको बताते जा रही हूँ, एक एक पॉइंट आपके लिए बहुत ज्यादा मायने रखता है गाइस। ओके, बीच में कुछ ऐसी बातें बोल जाती हूँ जिससे लोगों की जिंदगी में 360 डिग्री ट्रांसफॉर्मेशन आ सकता है। तो जो भी मैं यहाँ से बता रही हूँ, हो सकता है कि अगर आप ये पूरे सेशन से एक ही चीज अप्लाई करो और वो आपकी जिंदगी को बदल दे। Yes or no? So I want fully attention, yes, okay? So जैसे कि मैंने आपको कहा कि yes you are wonderful, तो आज से ये मानना शुरू कर दीजिए कि yes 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 I am wonderful, yes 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 I am wonderful. Fantastic, fantastic guys. चलिए आगे बढ़ते हैं। सो, आज हम लोग अगेन तीन क्वालिटीज के बारे में बात करेंगे। कल हमने थ्री क्वालिटीज के बारे में बात की, आज हम लोग again fourth, fifth and six quality के बारे में बात करेंगे कि अगर आप अपने अंदर सेल्फ ट्रांसफॉर्मेशन, खुद के अंदर बहुत ही बेहतरीन बदलाव लाना चाहते हैं, so what we have to do, ऐसा हमें क्या करना चाहिए जिससे हमें ऐसा लगे कि वाह यार मजा आ गया, फैंटास्टिक, मजा आ गया, जिंदगी जीने में बहुत मजा आ रहा है, ये हमें लगना चाहिए। बट कैसे लगेगा? तो कुछ चीजें हैं जिसके ऊपर हमें काम करना होगा। जैसे कि कल हमने बहुत सारी चीजें समझी, आज भी हम लोग बहुत सारे टॉपिक्स के ऊपर बात करेंगे। जो भी आपको पसंद आए उसे आपको इम्प्लीमेंट करना होगा। ओके, सक्सेस का एक ही रूल है गाइस, सक्सेस का एक ही रूल है, मैं आपको बताती हूँ जो मैंने अपनी जिंदगी से सीखा है। ओके, सक्सेस का एक ही रूल है कि जो भी आपके गुरु आपको सिखाते हैं उसे आंख बंद करके इम्प्लीमेंट करो, दैट्स इट।
है ना। आपको जो पर्सन सिखा रहे हैं, अगर उन्होंने कुछ लाइफ में किया है तो डोंट वरी गाइस, वो आपको सही ही बताएँगे। जैसे कि मैं आपके सामने यहाँ पर हूँ, बहुत सारे लाखों लोगों की जिंदगी में परिवर्तन लाया है गाइस, है ना। छोटी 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 बातें लोग अप्लाई करते हैं और उनकी जिंदगी में परिवर्तन आता है। ओके, मैं यहाँ पर सिर्फ मेरी बात नहीं करूँगी, आप किसी भी पर्सन से सीखने चले जाओ, अगर वो पर्सन ने इम्प्लीमेंट किया है और उसकी जिंदगी में बदलाव आया है और वो पर्सन अगर आपको कुछ बातें बता रहा है, so this is your responsibility कि आप उसे इम्प्लीमेंट करें। कल मैंने जो आपको बातें बताई आज बताऊँगी, कल और फिर से बहुत सारी बातें बताऊँगी, but the main thing is that कि आप कितना इम्प्लीमेंट करते हैं। यस और नो, राइट? ऐसे सुनने से कुछ नहीं होता है। मैं तो आपको बहुत सारी बातें, आप दिन भर बैठ जाओगे सामने इतनी सारी बातें बता सकती हूँ। इवन आपके सामने भी कोई आएगा ना, ध्यान से सुनिएगा, आपके सामने भी मान के चलो आपको कुछ भी नॉलेज नहीं है, आप ना किताबें पढ़ते हो, नथिंग नथिंग, बट आपके सामने कोई इंसान आ जाएगा ना जो बहुत रो रहा है और वो आपसे पूछ रहा है कि मुझे समझ नहीं आ रहा मैं क्या करूँ, तो आप भी उसको कुछ ना कुछ तो नॉलेज दे ही दोगे। यस और नो? यस और नो गाइस? हर एक पर्सन की मैं बात कर रही हूँ, राइट? जो बहुत कमजोर इंसान होगा ना, जो अपने आप को कमजोर मानता है, वो भी इंसान आगे वाले पर्सन को बहुत अच्छी राय दे सकता है। एग्री? यस और नो? राइट? सो ये सब आता कहाँ से है? तो कहीं ना कहीं मैं लोगों को बस वही बताती हूँ कि हम सभी के अंदर ढेर सारा पोटेंशियल है, ढेर सारा, बट उसे हमने अप्लाई ही नहीं किया। जब तक आप उसे अप्लाई नहीं करोगे तो आप आगे कैसे बढ़ोगे? यस और no guys, right? So potential को अप्लाई करना बहुत ज्यादा जरूरी है, इंप्लीमेंट करना बहुत ज्यादा जरूरी है जो भी हमारे पास है। So the fourth quality, what's that? जो हमारे अंदर ट्रांसफॉर्मेशन लेकर आए, ये एक ऐसा क्वालिटी है गाइस जो बहुत इंपॉर्टेंट है आपके अंदर रहना। जिस इंसान ने ये क्वालिटी को अपने अंदर ला लिया वो इस दुनिया का सबसे बड़ा बादशाह बन सकता है। क्या बन सकता है? बहुत ही बेस्ट इंसान बन सकता है, उसको कोई भी हरा नहीं सकता। This is the best, right? So fourth quality, what's that? तो चलिए मैं आपसे कुछ बातें शेयर करती हूँ, ध्यान से सुनते चले जाए जो भी मैं आपसे यहाँ पर शेयर कर रही हूँ। Secret number 4, okay, secret number 4 is very very important, you need to understand. इस दुनिया में जितने भी सफल लोग रहे हैं, ध्यान से सुनिए, अपने दोनों कानों को इस तरह से खोल के रखिए। इस दुनिया में जितने भी सफल लोग रहे हैं उन्होंने इस क्वालिटी के ऊपर काम किया, इस चीज को अपने अंदर पूरी तरह से अपना लिया और इसी वजह से वो लोग अभी भी हर दिन सफल होते जा रहे हैं। और जो लोग इस दुनिया में सफल रहे और वो लोग जो जो पर्सन इस दुनिया में अवेलेबल नहीं है बट फिर भी उनका नाम लिया जा रहा है, ऐसा क्यों? क्योंकि उन्होंने इस क्वालिटी के ऊपर काम किया जो आप लोगों को भी करना होगा। एंड इट्स नॉट इजी, हर एक के लिए पॉसिबल नहीं है। और जो लोगों के लिए पॉसिबल नहीं है वो सिर्फ बहाना देते हैं, वो सिर्फ निगेटिव बोलते हैं, वो लोग सिर्फ लोगों के बारे में बुराइयां ही सोचते हैं। बट जो लोगों को अगर अपने लाइफ में सफल होना है, जो लोगों को लगता है कि यार ये साल मैंने बेस्ट नहीं किया ना, मैं तो अगले साल अपना बेस्ट दूंगा, वो लोगों के लिए फोर्थ क्वालिटी मैं यहाँ पर लेकर आ रही हूँ। So what's that? Fourth number quality is responsibility. सुनने में छोटा सा शब्द है but that is very important. अगर आप इसके ऊपर काम करने लग जाओगे तो आप बोलोगे कि वाह यार, जिंदगी जीने में ना मजा आ रहा है। ओके, सो रिस्पॉन्सिबिलिटी, इस दुनिया में आप देखोगे दोस्तों, रिस्पॉन्सिबिलिटी एक ऐसा शब्द है जो बहुत पावरफुल है। अब सवाल ये उठता है कि रिस्पॉन्सिबिलिटी को हम इतना महत्वपूर्ण क्यों माने? क्योंकि दोस्तों आज मैं आपको एक सच्ची बात बताने जा रही हूँ, बट बहुत सारे लोगों को कड़वी लगेगी, है ना? ध्यान से सुनिएगा। आज मैं आपको अभी इस पल में एक सच्ची बात बताने जा रही हूँ, बट बहुत सारे लोगों को वो बात कड़वी लगेगी। सुनना चाहते हैं? कितने लोग सुनना चाहते हैं? ऐसे करेंगे कान, कम ऑन, ऐसे करेंगे, come on come on, fantastic. ध्यान से सुनिए, वेरी गुड, ध्यान से सुनिएगा। और आप चाहे तो लिख भी सकते हैं। एक सेंटेंस बता रही हूं, पहले तो लिखिए फिर हम समझते हैं। लिखिए, मैं आज, मैं आज <clears throat> जो भी हूं, मैं आज जो भी हूं सिर्फ और सिर्फ मेरी वजह से ही हूं। मैं आज जो भी हूं सिर्फ और सिर्फ मेरे वजह से ही हूं। कितने लोगों को समझ आ रही है बातें? आप आज जो भी हैं सिर्फ और सिर्फ आपकी वजह से हैं, है ना? मैं आज जो भी हूं सिर्फ और सिर्फ मेरी वजह से हूं। बहुत सारे लोग ऐसा मानते हैं कि मैम, बहुत सारे लोग मेरे पास आते हैं, यू नो पार्टिसिपेंट्स बोलते हैं मुझे प्रॉब्लम्स लेकर, मैम आपको मैं क्या बताऊं, मेरी फैमिली मुझे सपोर्ट नहीं करती है, इसीलिए मैं आज जहां पर हूं मेरी फैमिली की वजह से हूं। सुना है? कितने लोगों ने सुना है ऐसी बातें, है ना? मैम आपको क्या पता है, मेरी शादी हो गई है, मेरी बीवी जो है ना वो मुझे आगे नहीं बढ़ने देती, जब भी मैं कुछ सीखने जाता हूँ वो बीच में टांग अड़ा देती है, बीच में बोलती है कि भाई मत सीख, तो मेरी बीवी की वजह से मैं आगे नहीं बढ़ पा रहा। बहुत सारे हाउसवाइफ, नो मैम हमारे हस्बैंड को ना ये सब नहीं चलता है।
हस्बैंड के ऊपर ब्लेम, कोई बच्चों के ऊपर ब्लेम कर रहा है। What you are doing guys? आप किसी और के ऊपर ब्लेम कैसे कर सकते हैं? शादी हुई है ना, किसने की शादी? आपने की, है ना? जबरदस्ती, बहुत सारे लोग बोलते हैं मैम जबरदस्ती शादी करवाई। अरे भाई जबरदस्ती कोई नहीं कर सकता है। How is this possible? Yes और नो? आपकी मर्जी के अलावा इस दुनिया में कुछ नहीं हो सकता है। ओके, आप अगर सोचेंगे नो मैम आपको नहीं पता, you can you can not understand my situation. ओ, कौन समझ सकता है फिर? अच्छा, कोई और नहीं समझ रहा तो आप अपने आप को समझो। आप तो अपने आप को समझना शुरू कर दो, कब समझोगे, right? So it is very very important guys कि आपको अपनी लाइफ की रिस्पॉन्सिबिलिटी लेना पड़ेगा। बट द प्रॉब्लम इज बहुत सारे लोगों ने अपनी लाइफ की रिस्पॉन्सिबिलिटी बराबर से ली ही नहीं है। ओके, मुझे एक मिनट दीजिएगा। Okay, alright, back to the point. So हमें अपने जिंदगी की रिस्पॉन्सिबिलिटी लेना बहुत ज्यादा जरूरी है। आज हम कुछ बातों को समझेंगे जो आपने इसके पहले कभी नहीं समझे। आपने ये तो सुना होगा कि हाँ भाई हमें रिस्पॉन्सिबिलिटी लेना चाहिए। मैम क्या बता रहे हैं यार, सुबह सुबह छह बजे बुला लिया आपने, वही वही बता रहे हैं। ध्यान से सुनो, अभी जो मैं आपसे शेयर करने जा रही हूँ, ये जो दिमाग के ढक्कन है वो खुलने वाला है। तो मैं चाहती हूँ कि स्ट्रेट बैठिए, कैमरा ऑन करके रखिए, डायरी पेन लेकर बैठिए, पानी साथ में रखिए, ताकि आपका पूरा कॉन्सेंट्रेशन यहाँ पर बने रहे। ओके, एक एक बात के ऊपर हम लोग यहाँ पर चर्चा करेंगे, बातें करेंगे और पूरी तरह से अंडरस्टैंड करेंगे कि हमारे जिंदगी में क्या चल रहा है। ओके, सो रिस्पॉन्सिबिलिटी अभी किस चीज की आपने लेके रखे हो? हमने ये तो सुना है गाइस कि हमें रिस्पॉन्सिबिलिटी लेना चाहिए, हमें अपने जिंदगी की जिम्मेदारी लेना चाहिए। But the main point is अभी इस समय हमने कौन कौन सी रिस्पॉन्सिबिलिटी लेकर रखी है, ये हमें अंडरस्टैंड करना होगा। तो मैंने जहां तक लोगों का you know अनुभव किया है कि कौन कौन सी रिस्पॉन्सिबिलिटी लोगों ने रख, लेकर रखी है, तो एक एक बात के ऊपर हम डिस्कस करते हैं। नंबर वन, बहुत बड़ी रिस्पॉन्सिबिलिटी लोगों ने ये लेकर रखी है कि यार इतना सारा समय है, समय को कैसे तो भी निकालना है।
This is the responsibility, है ना? बहुत सारे लोगों को लगता है कि हमारी शादी हो गई है तो चलो कैसे तो भी निकाल लेते हैं लाइफ को, चलो कैसे तो भी, जैसे मान के चलो कोई कोर्स ज्वाइन किया, this is very important guys, okay, आपको बहुत गहराई से समझना होगा। मान के चलो आपने कोई कोर्स ज्वाइन किया, तो अगर आपके मन में है कि ये कोर्स को कैसे तो भी निकालना है, कैसे तो भी समय को बिताना है, तो this is very wrong responsibility you have taken, है ना? Very very important. अगर आपको किसी ने कुछ बताया कि हाँ भाई आपको ये करना है, तो आप अगर मन से बोल रहे हो, मन में आपके ये आ रहा है चलो कैसे तो भी समय निकालना है, so this is very very wrong responsibility जो आप ले रहे हैं। क्यों? क्योंकि उससे रिजल्ट नहीं आएगा, है ना? अगर आप जिंदगी ऐसे ही जी रहे हैं और बोल रहे हैं कि कैसे तो भी समय निकालना है, this is very important sentence, कैसे तो भी समय निकालना है, तो आपका सिर्फ समय ही निकलते जाएगा। So you need to understand कि क्या आपके अंदर भी ऐसे थॉट्स चलते हैं, क्या आपने कहीं ऐसी तो रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं ले रखी है कि चलो भाई जिंदगी मिली है तो कैसे तो भी काटना है। अगर ये आपके अंदर है, आगे नहीं बढ़ पाओगे आप। सही बोल रही हूँ? ये सुनो गाइस, अगर आप बोल रहे हैं कि चलो भाई जिंदगी मिले, इतने सारे लोग सफल हो रहे हैं तो कैसे तो भी हम बन जाते हैं, don't waste your time guys, मत करो टाइम वेस्ट सफल बनने के लिए, क्योंकि आप रिस्पॉन्सिबिलिटी कुछ इस माइंडसेट के साथ ले रहे हैं कि कैसे तो भी करना है। मैं लोगों को बताती हूँ, हमारा morning क्लब चलता है छह बजे से सात बजे का, ओके, बहुत सारे लोग ऑलरेडी हैं उसमें, बट कुछ लोगों को जब मैं बताती हूँ कि दोस्तों मैं आपको सिखाऊँगी, आप छह बजे से सात बजे तक डेली आओ, आपको बुक रीडिंग कैसे करना एक्सप्लेन करके दूँगी मैं या हमारी टीम, लोग एक्शन ही नहीं लेते हैं। मैं लोगों को बताती हूँ आप लोग मेडिटेशन नहीं कर पा रहे ना, मैं आपको करवाऊँगी। वाटर मैनिफेस्टेशन नहीं करवा रहे, मैं आपको करवाऊं, करवाऊँगी। ग्रेटिट्यूड नहीं लिख पा रहे ना, मैं आपसे करवा के लूँगी। morning rituals फॉलो नहीं कर पा रहे ना, डोंट वरी गाइज, मैं हूँ ना। बट फिर भी लोग एक्शन नहीं लेते हैं, और अगर एक्शन ले भी लेते हैं उसमें भी कुछ महान लोग क्या बोलते हैं कि चलो कैसे तो भी छह से सात का समय बिता लेते हैं, कुछ तो फर्क आ जाएगा। अगर इस माइंडसेट के साथ दोस्तों आप अपनी जिंदगी बिता रहे हैं तो नहीं आएगा फर्क। I hope you understand. कितने लोग समझ पा रहे हैं मेरी बातों से? एग्री है, right? So it is very important. हम कुछ भी करें, जैसे मान के चलो आप कोई बिजनेस कर रहे हैं तो चलो भैया कैसे तो भी समय निकल रहा है, चलो देखते हैं एक ना एक दिन तो अमीर बन जाएंगे। भैया कब आएगा वो एक दिन, कब से इंतजार कर रहे हैं, है ना। So it is very important कि हम अपने कौन से माइंडसेट के साथ रिस्पॉन्सिबिलिटी ले रहे हैं। एक और रिस्पॉन्सिबिलिटी के बारे में बताती हूँ जो बहुत लोगों में पाई गई है, हो सकता है कि आपके अंदर भी हो, तो ये आपको एनालिसिस करना है क्योंकि हर एक का माइंडसेट अलग है। घर के लिए ध्यान से सुनिएगा, घर के लिए जितना खर्चा निकालना है उतना कैसे तो भी निकालना है। अरे बाप रे, कितनी बड़ी रिस्पॉन्सिबिलिटी, my God. घर के लिए जितना खर्चा लगता है उतना कैसे तो भी निकालने का है अपने को, है ना। कितने लोग ऐसी रिस्पॉन्सिबिलिटी लेके चल रहे हैं बताइए, सच सच बताइए, कितने लोगों को ऐसा लगता है कि यार आ, घर का खर्चा जितना है ना उतना भी निकल जाए तो भी मैं अपनी जिंदगी बहुत अच्छे से जी रहा हूँ, बताइए। हाथ ऊपर नहीं करेगा कोई, पता है क्यों? क्योंकि लग रही है ना बात, लग रही है। बट आपको यहाँ पर कुछ बातों को समझना होगा गाइस। खर्चा निकालने के लिए जिंदगी बिताना है तो जी ही क्यों रहे हैं? खर्चा तो सभी लोग निकाल रहे हैं, यस और नो? कुछ करना है हमें। सेल्फ ट्रांसफॉर्मेशन ऐसे ही नहीं आएगा। अगर आप इस सेशन में आए हैं, मैं आपको जरूर से बताना चाहूंगी, सितंबर मंथ में, लास्ट सितंबर, मतलब कि इसके लास्ट सितंबर, हमने 31 डेज का सेल्फ ट्रांसफॉर्मेशन मास्टरी कैंप लेकर आए थे। <clears throat> ओके, यूट्यूब में उसके सारे सेशंस अवेलेबल है, आप जरूर से देखिएगा। कितने लोगों ने देखे हैं? एक दो सेशन कुछ देखा है आपने, है ना? 31 डेज तक मैंने फ्री ऑफ कॉस्ट लोगों को सिखाया। उसके बाद कहाँ गए लोग पता नहीं, <laughs> क्या कर रहे हैं पता नहीं है। कुछ कुछ लोग हैं जो अभी भी, बहुत सारे लोग हमारे साथ हैं और बहुत सारे लोग तो गायब से हो गए। नो डाउट कुछ लोग और भी कुछ ट्रेनर्स के पास गए होंगे, so I am so happy कि वो लोग कुछ ना कुछ सीख रहे हैं। बट कुछ लोग ने सारी चीजें बंद कर दी और घर पे ही बैठे हैं। सो उनके बारे में मैं क्या कहूँ, right? So the number 2 rule of life, पहला रूल मैंने क्या बताया था आपको, इंप्लीमेंट करना चाहिए आपको। दूसरा रूल मैं आपको बताने जा रही हूँ कि अगर आप ज्ञान लेना बंद कर दोगे तो आप रुक जाओगे, है ना। अगर आप सीखना बंद कर दोगे तो जीतना बंद हो जाएगा। हम सभी लोग जीतना चाहते हैं, उसके लिए सीखना तो होगा। आप बोलते हो मैम इतने सारे तो workshop कर रहे हैं, अरे भैया इंप्लीमेंट हो रहा है क्या? That is the main question, yes और no, right? So it is very important कि हम ये सारी बातों को बहुत अच्छे से अप्लाई करें। ओके, सो जब यहाँ पर मैं बात कर रही हूँ रिस्पॉन्सिबिलिटी की, रिस्पॉन्सिबिलिटी ये कि घर के लिए जितना खर्चा निकालना है उतना कैसे तो भी निकाल लो। तो दोस्तों ध्यान से सुनिए, इंसान जैसा सोचता है ना उसके साथ वैसा ही होगा। आपने ये ऑब्जर्व भी किया होगा कि आपका जितना खर्चा है उतना कहीं ना कहीं से आ भी जाता है। कितने लोगों ने ऑब्जर्व किया है बताइए?
जितना आपका खर्चा होगा घर का, कैसे तो भी जुगाड़ करके यहाँ वहां से पैसा आ ही जाता है। यस और नो? और फिर आप बोलते हैं कि चलो भाई जनवरी का महीना निकल गया, फिर फरवरी आता है, फिर आप हाथ पैर मारते हैं, काम करते हैं, है ना। फिर जब लास्ट डेट आने की लगती है, चौबीस, पच्चीस, छब्बीस, सत्ताईस, अरे पैसा खत्म हो रहा, फिर टेंशन बढ़ता है आपका। फिर आप फिर से मैसेज देते हैं कि चलो भाई घर का जितना खर्चा है उतना तो निकल गया ना, मैंने तो अपनी जिम्मेदारी पूरी की ना, दैट्स इट। तो फिर चेंजेस कहाँ से आएगा? कैसे आप ट्रांसफॉर्मेशन लेके आओगे गाइस, जब आपकी सोच ही इतनी छोटी है कि घर में जितना खर्चा लग रहा है बस उतना ही चाहिए, तो कुदरत भी बोलेगा ठीक है भाई मैं तेरी हेल्प करता हूँ। सो, यहाँ पे हमें बात समझने वाली ये है कि हम कुदरत को कहीं ऐसा तो मैसेज नहीं दे रहे हैं जो हमारे लिए यूजफुल नहीं है, जो हमारे लिए अच्छा नहीं है, जिससे हमारा सेल्फ ट्रांसफॉर्मेशन नहीं हो रहा है। यस और नो? यस और नो गाइस, राइट? सो हम कोई भी मैसेज अपने मन को क्या क्या पहुंचा रहे हैं, that matters a lot. Okay, so कौन से टाइप की, which type of responsibility you are taking in your life, that is very very important. Okay, number three, एक और चीज बताती हूँ मैं आपको, और कौन सी रिस्पॉन्सिबिलिटी लेते हैं, ये तो बहुत बड़ी रिस्पॉन्सिबिलिटी। जब लोगों को लगता है कि हमने अपने परिवार को पाल लिया बस हो गया, that is very big responsibility. No ways guys, ये तो सारी दुनिया कर रही है। रिस्पॉन्सिबिलिटी लेना है ना तो लोगों को बदलाव लाने की रिस्पॉन्सिबिलिटी लो, लोगों को मदद करने की रिस्पॉन्सिबिलिटी लो, करोड़पति बनने की रिस्पॉन्सिबिलिटी लो। है किसी में हिम्मत? हाथ ऊपर नहीं कर पा रहे हैं। है किसी में हिम्मत? कम ऑन, हाथ ऊपर तो कर लो। कौन देख रहा है आपको? क्या लग रहा है कोई देखेगा और मैं करोड़पति नहीं बन पाया तो? ऐसा चल रहा है माइंड में? अरे बोलो तो सही कि हाँ मुझे अमीर बनना है, मुझे सफल बनने का है, चाहे कुछ भी हो जाए। सो, कैसे वर्ड्स आप पहुंचा रहे हैं, कैसे रिस्पॉन्सिबिलिटी ले रहे हैं, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। उसके बाद और कौन सी रिस्पॉन्सिबिलिटी लेते हैं लोग, वो हम देखते हैं आगे चलकर, ठीक है, ध्यान से देखिएगा। लेट उठने की रिस्पॉन्सिबिलिटी है ना, बहुत सारे लोग बोलते हैं कि नहीं मैम morning में ना उठना नहीं होगा, morning में उठने के बाद आपको नहीं पता क्या होता है। ओ मुझे नहीं पता, वाओ दैट्स अमेजिंग। आप किसी के ऊपर कैसे ब्लेम कर सकते हैं कि किसी इंसान को आपके बारे में पता है या नहीं? आप किसी और के ऊपर कैसे उंगली उठाकर बोल सकते हैं कि मैम आपको नहीं पता?
सुबह उठने में क्या प्रॉब्लम जाती है ये मैं बहुत अच्छे से जानती हूँ गाइस। क्यों पता है? क्योंकि मेरे लिए सबसे प्यारी है मेरी नींद, ठीक है। उस नींद को मारते हुए हमारा सेशन चलता है सवा पांच से पौने छह बजे तक, है ना। money मैनिफेस्टेशन प्रोग्राम हमारा चलता है जिसमें मैं लोगों को सिखाती हूँ कि आप अपना अमीर माइंडसेट कैसे डेवलप कर सकते हैं। ओके, हिप्नोटिक मेडिटेशन का हमारा सेशन चलता है। तो सवा पांच बजे उठना है तो कब उठना पड़ता होगा? जल्दी उठना पड़ता होगा, है ना? यस और नो गाइस? इतने सालों से, इसके पहले हमारा कमांडो ट्रेनिंग चलता था, वो भी हमारा सवा पांच बजे से रहता था, उसके लिए भी उठती थी, ठीक है। तो आप कैसे जज कर पा रहे हो कि मैम आपको क्या पता? दोस्तों मुझे बहुत प्रॉब्लम्स गई है सुबह उठने के लिए और मैं किसी से शेयर नहीं कर पाती हूँ। किससे शेयर करूं? आप लोगों से शेयर करूंगी तो आप बोलोगे कि मैम आप ही तो डिमोटिवेट हो रहे हैं, है ना। तो मैं किसी से शेयर भी नहीं कर पाती हूँ अपनी फीलिंग्स। इस दुनिया में आपको एक चीज बताती हूँ, ये कोई नहीं बताएगा आपको, इस दुनिया में जितने भी ट्रेनर्स हैं ना दोस्तों, जितने भी लोग मतलब सिखा रहे हैं, उन लोगों को भी बहुत सारी प्रॉब्लम्स जाती है, बट कोई शेयर नहीं करेगा आपसे। पता है क्यों? क्योंकि वो लोग आपको सिखा रहे हैं कि दोस्तों करो, मैं कर सकता हूं तो आप भी कर सकते हो, बट उनके लाइफ में भी प्रॉब्लम्स जाती है, है ना। मैं आपके सामने खुद होके बताती हूँ, बहुत बार ऐसा होता है कि नींद नहीं खुल पाती, आंखें बंद रहती है, पूरी चिपकी रहती है, फिर भी अलार्म बजता है, फिर भी दिल बोलता है कि उठ निशा उठ, है ना। सुबह सिर्फ एक थॉट की वजह से मैं उठती हूँ कि लाखों करोड़ों लोग तो तेरा वेट कर रहे हैं, तेरी बातों का वेट कर रहे हैं, उठ जा निशा, अब तो उठ जा। सो इट मोटिवेट्स मी। ओके, आपको कौन सी चीज मोटिवेट कर रही है सुबह उठने के लिए, ये आपको तय करना है। अगर आप बोलोगे कि मैं लेट उठूंगा, मैं तो मैडम बारह बजे के पहले नहीं उठ सकता, सुबह दस बजे के पहले नहीं उठ सकता, तो ये आपने रिस्पॉन्सिबिलिटी ली है कि मैं लेट उठूंगा। तो कौन से टाइप की रिस्पॉन्सिबिलिटी, हम लोग यहाँ पर क्या बात कर रहे हैं दोस्तों, कि कौन से टाइप की रिस्पॉन्सिबिलिटी हमने लेकर रखी है, ये हमें यहाँ पर समझना होगा। कितने लोग सुबह जल्दी उठते हैं बताइए? काफी लोग तो हमारे मैजिकल morning कम्युनिटी में है, तो वो लोग तो जरूर से उठते ही होंगे। कितने लोग नहीं उठ पाते? कितने लोग नहीं उठ पाते, सच सच बताइए। ओके ग्रेट। कितने लोगों की इच्छा है उठने की?
ये बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर आप लेट उठ रहे हैं और आपकी इच्छा ही नहीं है तो कोई कुछ नहीं कर सकता। इच्छा होना जरूरी है। अगर इच्छा है तो मैं आपकी मदद कर सकती हूँ। हमारा कम्युनिटी चलता है छह बजे से सात बजे तक, उसको आप ज्वाइन कर सकते हैं, ठीक है, उसको आप ज्वाइन कर सकते हैं। जितने भी लोग इंटरेस्टेड हैं मुझे जरूर से बताइएगा, लास्ट में बताऊँगी आपको कितना प्राइस है उसका, कैसे ज्वाइन कर सकते हैं। सो लेट उठने की हैबिट, लेट उठने की रिस्पॉन्सिबिलिटी ले रखी है हमने, है ना, लेट सोने की रिस्पॉन्सिबिलिटी। और एक चीज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, ध्यान से सुनिए, अभी जो बात शेयर करने जा रही हूँ, दूसरों को ब्लेम करने की, दूसरों को ब्लेम करने की रिस्पॉन्सिबिलिटी ले रखी है हमने। कभी भी कुछ भी गड़बड़ हुआ जिंदगी में तो हम लोग पता है क्या करते हैं, हम लोग ढूंढते हैं कि ऐसा कौन सा पर्सन है, टारगेट करते हैं किसके वजह से मुझे ये प्रॉब्लम गई, टारगेट करते हैं, फोन करते हैं, उसको झापने लगते हैं, टाइम वेस्ट कर रहे हैं, पूरी तरह से टाइम वेस्ट है ना, पूरी तरह से देखते हैं, ढूंढते हैं कौन है, कौन है जिसने मेरी जिंदगी बर्बाद किया, कौन है, कौन है, उसको तो मैं ऐसा सबक सिखाऊँगा जितना किसी और ने नहीं सबक सिखाया। बादशाह बन जाते हैं हम लोग, है ना, अपने आप को ऐसा बताते हैं कि मैं ही हूँ इस दुनिया का राजा, और बस उसमें टाइम वेस्ट हो जाता है, वो भी सुन लेता है, झगड़ा हो जाता है, that's it, time waste, waste of time, waste of relations, waste of energy. कभी कभी तो पैसा भी लगा देते हैं, बोले चल मेरे को तुझे मिलना है होटल में, मैं खाना खिलाऊँगा और तुझे वहाँ पर बताता हूँ, आ तो तू सही। <laughs> इतना समय है लोगों के पास, कैन यू इमेजिन? इस टाइप की रिस्पॉन्सिबिलिटी ले रहे हैं। ऐसी रिस्पॉन्सिबिलिटी लोगे तो कैसे आगे बढ़ेंगे आप लोग, बताइए जरा, है ना। दूसरों को ब्लेम करने की, ऑलवेज ब्लेमिंग अदर्स। कुछ भी हुआ किसी और को ब्लेम किया, अरे मैडम आपको नहीं पता मेरी मम्मी कैसी है, बहुत अच्छी नहीं है मेरी मम्मी, ब्लेम करते हैं। अरे मैडम आपको पता नहीं मेरे बॉस कैसे हैं, तो बॉस ऐसे हैं तो जॉब ही क्यों कर रहे हो? किसी ने कहा आपको जॉब करने? बताओ, कहीं और काम ढूंढो। आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी दोस्तों आपने ली है, ये बात को आपको मानना पड़ेगा यार, मानना पड़ेगा सभी को, है ना। हमें और कितनी सारी चीजें बताओ। <laughs> ठीक है, हमारी रिस्पॉन्सिबिलिटी हमने ही ली है। कितने लोग एग्री कर रहे हैं? और कुछ बातें बताओ कि समझ में आ गया?
Understand? It is very important कि हमें अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी समझना पड़ेगा। एक और रिस्पॉन्सिबिलिटी लेकर रखी है लोगों ने, पता है कौन सी? और ये तो इतने लोगों में पाई गई है, मैं कहती हूँ कि हंड्रेड परसेंट का अगर रेशियो निकाला जाए तो गलत नहीं हो तो 80 टू 85% लोगों में ये रिस्पॉन्सिबिलिटी पाई गई है। और जो मैं अभी आपसे शेयर करने जा रही हूँ, ये रिस्पॉन्सिबिलिटी अगर आपके अंदर रहती है तो आप आगे नहीं बढ़ पाओगे। इवन आपका लॉस हो सकता है, बहुत ज्यादा लॉस। आप अभी जैसे हो ना, और, और हो जाएगा आपका। <laughs> समझने की कोशिश करें, आप जितना आगे बढ़े हो उससे भी नीचे आ जाएँगे अगर ये रिस्पॉन्सिबिलिटी आपने ली है। कौन सी रिस्पॉन्सिबिलिटी? ध्यान से समझिए। दिस इज द रिस्पॉन्सिबिलिटी जिसे मैं कहती हूँ और बहुत सारे लोगों में पाई गई है, एंड दैट इज हमेशा निगेटिव बातें सोचने की। हमेशा दुनिया में कितना भी अच्छा कुछ चल रहा हो, लेकिन मैं तो भैया निगेटिव ही सोचूँगा। मुझे हक दिया गया है कुदरत ने कि भैया तुम निगेटिव नहीं सोचोगे तो कैसे होगा। <laughs> तो निगेटिव बातें सोचने की रिस्पॉन्सिबिलिटी ले रखी है हमने। कुछ भी अच्छा चल रहा है लेकिन उसमें निगेटिव क्या हो रहा है, निगेटिव ढूंढते हैं, तराशते हैं। जैसे ब्लेम करता है ना हम लोगों को, वैसे चीजों में, सिचुएशन में, काम में हमारे क्या नहीं अच्छा चल रहा है, सिर्फ और सिर्फ निगेटिव बातें सोचने की रिस्पॉन्सिबिलिटी ले रखी है हमने। और अगर इस बातों को हम लोग हमेशा निगेटिव सोचेंगे और ये रिस्पॉन्सिबिलिटी के साथ हम लोग आगे बढ़ेंगे, कैसे होगा फिर? कैसे हम अपने अंदर ट्रांसफॉर्मेशन ला, ला के रखेंगे, कैसे ला पाएँगे बताओ? पॉसिबल ही नहीं है। ये सुनो, ये सुनो, राइट? सो हमेशा निगेटिव बातें सोचने की रिस्पॉन्सिबिलिटी। क्या लगता है आपको दोस्तों, आपके अंदर निगेटिव थॉट्स आते हैं? अच्छा, अभी आपको मैं एक चीज बताती हूँ, ध्यान से सुनिए, आपको अपने बारे में समझ में आ जाएगा। मान के चलो तराजू है, तराजू जो होता है ना, जिसमें सब्जी वगैरह जो हम लोग है उससे ये करते हैं, तो दिस इज द तराजू और ये है आपका निगेटिव साइन और this is positive sign. Okay, आप अपने आप से पूछिए कि आपका सबसे ज्यादा पल्ला किसका भारी है? निगेटिव का है तो ये निगेटिव नीचे जाएगा, पॉजिटिव का है तो पॉजिटिव नीचे जाएगा। किसका पल्ला ज्यादा भारी है आपको खुद को बताना है। अगर आप सोचोगे, दिन भर में विचार करोगे, दिन भर में अपने विचारों पर ध्यान केंद्रित करोगे, सो यू विल अंडरस्टैंड कि आपका सबसे ज्यादा भारी पल्ला निगेटिव का है। एग्री?
निगेटिव सोचते हैं यार, इतना अच्छा चल रहा है फिर भी निगेटिव। घर है हमारे पास रहने के लिए फिर भी निगेटिव, अरे अच्छा नहीं है यार, घर तो मिला, वो तो किसी ने नहीं सोचा। नहीं मैडम अच्छा घर नहीं है, किसने ली रिस्पॉन्सिबिलिटी? देखो जो भी हमारे लाइफ में हो रहा है ना, कुछ भी हो रहा है, हेल्थ अच्छी नहीं है, ज्यादा पैसा नहीं आ रहा है, कोई भी प्रॉब्लम्स जा रही है, अपने आप से सवाल पूछो, किसने ली थी रिस्पॉन्सिबिलिटी? किसने ली थी रिस्पॉन्सिबिलिटी? आपके बाजू वाले ने ली थी? नहीं ना, हमने खुद ली थी रिस्पॉन्सिबिलिटी, राइट? सो यहाँ पर मैं आपको बताने की कोशिश कर रही हूँ कि अगर आप हमेशा निगेटिव सोचोगे तो निगेटिव ही होगा आपके साथ, है ना। एक और बहुत महान रिस्पॉन्सिबिलिटी लोगों ने ले, ले रखी है जो आपके अंदर भी होगी, and that is over thinking करने की। लोगों के अंदर ओवर थिंकिंग करने की आदत है। लोगों को ऐसा लगता है कि मैं इस दुनिया के बारे में नहीं सोचूंगा तो कौन है इस दुनिया के बारे में सोचने वाला, मैं ही तो हूँ, मैं ही तो हूँ एक इकलौता इंसान जो पूरी दुनिया के बारे में सोच सकता हूँ। और सोचने लगता है कि किसके लाइफ में क्या चल रहा है, कौन क्या कर रहा है, किसका जुगाड़ा किसके साथ चल रहा है, है ना? यस और नो? कौन किसके साथ लगा हुआ है, अच्छा किसके पास कौन सी कार आ रही है, ध्यान जो है ना यहाँ वहां है। यस और no, right? So over thinking, even अपने बारे में भी, अच्छा ये कर रहा, अरे यार क्या, कुछ भी दिमाग में, दिमाग को पंचर बना के रख दिया है। इतने सारे सवाल जिसका कोई मूल नहीं दोस्तों, जिससे कोई रिजल्ट नहीं आ रहा है। आप देखोगे अगर आप पूरे दिन भर में मान के चलो, एक टेक्निक मैं आपको बताती हूँ, इसे आप अप्लाई भी कर सकते हो। एक दिन कोई भी आप ऐसा निकालो, मैं तो कहती हूँ आज का ही ऐसा दिन निकालो और इमेजिन करो। What you have to imagine? सबसे पहले तो स्ट्रेट बैठ जाओ, एकदम स्ट्रेट। इमेजिन करना है आज आपको दिन भर में, ओके, दिन भर में आपको इमेजिन करना है कि आपके दोनों कंधों के ऊपर, दोनों कंधों के ऊपर बॉडीगार्ड है जो आप पे नजर रखते हैं, आपके विचारों पे, आपके ऊपर नहीं, आप क्या कर रहे हैं डजेंट मैटर, आपके विचारों पे नजर रखते हैं, है ना, दिन भर नजर रख रहे हैं। और रात को जब आप उनसे बात करने बैठे हो तो आपके बॉडीगार्ड आपको बताएंगे कि आपने ज्यादा से ज्यादा निगेटिव सोचा, ज्यादा से ज्यादा फालतू के बारे में विचार किया। ये टेक्निक आप अप्लाई करके देखो। इमेजिन करना है कि बॉडीगार्ड्स हैं दो जो हमारे विचारों पर ध्यान केंद्रित करते हैं, विचारों के बारे में पूरी तरह से एकदम ये रहते हैं और वो पूरी तरह से देख रेख करते हैं कि क्या चल रहा है हमारे मन में।
मन के अंदर की दुनिया में किस तरह के विचार चल रहे हैं। और रात को सोने के पहले अपने आप के साथ थोड़ा बैठो पांच मिनट के लिए और खुद से पूछो कि आज मैंने दिन भर में ज्यादा से ज्यादा क्या सोचा, तो आपको पता चल जाएगा। हो सकता है कि आप लोग बहुत अच्छा भी सोचते होंगे, है ना, बट मैं बहुत सारे ऑलमोस्ट लोगों की बात कर रही हूँ, है ना। और ना जाने दोस्तों ऐसी बहुत सारी बातें हैं, okay, there are lots of responsibilities जो हमने ले रखी है, इसको मैं रिस्पॉन्सिबिलिटी ही कहूंगी, है ना। हमने अपने विचारों की रिस्पॉन्सिबिलिटी लेकर रखी है, हमने अपने इमोशंस की रिस्पॉन्सिबिलिटी लेकर रखी है, हर चीज की रिस्पॉन्सिबिलिटी आपने ही ली है। आपकी जिंदगी बनाने की भी रिस्पॉन्सिबिलिटी आपकी है। एक और बहुत अच्छी बात, यहाँ पर मैं सेशन कंडक्ट कर रही हूँ छह बजे से साढ़े सात बजे तक, ये सुनो, राइट। कल मैंने आपको दो दिन के workshop के बारे में बताया था, बहुत सारे लोगों ने एनरोल किया, बट कुछ लोग रिस्पॉन्सिबिलिटी ही नहीं ले पा रहे हैं कि नहीं मैम नहीं ले सकता मैं रिस्पॉन्सिबिलिटी, और चार्ज बहुत ही नॉमिनल, कोई भी दे सकता है, कोई भी पर्सन, बट फिर भी सोच रहा है। कुछ लोग बोल रहे थे कि मैम रिकॉर्डिंग नहीं मिलेगी तो मैं नहीं कर सकता, तो मैंने तो रिकॉर्डिंग भी अवेलेबल बताया है, रिकॉर्डिंग भी प्रोवाइड करने वाली हूँ, बट फिर भी रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं लेते लोग। वाई, क्यों? मैं आपसे पूछती हूँ क्यों? आपके सामने कोई इंसान आ रहा है और आपको वो बोल रहा है कि मैं आपको सिखाना चाहती हूँ कि आप जिंदगी में कैसे आगे बढ़ सकते हो, तो आप क्यों नहीं जुड़ना चाहते उस इंसान के साथ? बताइए जरा, अपने आप के लिए समय क्यों नहीं निकाल सकते आप? जो इंसान आपकी जिंदगी बदलने के लिए बैठा हुआ है सामने, उसके लिए आप क्यों नहीं समय देना चाहते हैं? आपको समय देना चाहिए। यस और नो गाइस? जो आपको खुद से मिला रहा है। आप लोगों ने अगर मेरा मेडिटेशन का प्रोग्राम नहीं किया होगा, जरूर से कीजिएगा। सेवन डेज का हमारा मेडिटेशन कैंप चलता है और इस महीने तो हम लोग नाइट मेडिटेशन लेकर आ रहे हैं, मैं आपको बताऊंगी उस बारे में। वंडरफुल कॉन्सेप्ट, ओके, वंडरफुल, बताऊंगी आपको, ठीक है। सो, जो इंसान आपको ये बताने की कोशिश कर रहा है कि आपकी जिंदगी बदल सकती है, उसको कभी मत छोड़ो दोस्तों, कभी मत छोड़ो। इवन आपके घर पे भी अगर कोई होगा ना जो आपको बोल रहा है कि मैं तेरा साथ दूंगा, यार तू बता तो सही तुझे क्या प्रॉब्लम है, उसका साथ मत छोड़ो दोस्तों, उसको बताओ, शेयर करो। यस और नो? अगर कोई बोल रहा है कि मैं तुम्हारी मदद कर सकता हूं, तुम बताओ तो सही, तो बताओ उसको, क्योंकि वो दिल से मदद करना चाहता है। और जो बोल रहा है कि मैं तुम्हारी बिल्कुल मदद नहीं कर सकता, ये सब बकवास है ट्रेनिंग, तो मैं कहती हूँ कि उस इंसान को छोड़ दो या फिर उस इंसान को ट्रेनिंग में ला लो, क्योंकि आपकी वजह से उसकी भी जिंदगी बदल जाएगी। यस और नो? राइट। सो रिस्पॉन्सिबिलिटी हम कौन कौन सी ले रहे हैं, इसी से हमारी दुनिया बन रही है। अगर आप मुझे पूछोगे कि रिस्पॉन्सिबिलिटी में मैं कितना बात कर सकती हूँ, तो पूरा एक दिन तक मैं बात कर सकती हूँ।
और दूसरा दिन ऐसा होगा कि आप एक भी रिस्पॉन्सिबिलिटी ऐसी नहीं लोगे जो आपके लिए गलत हो। ऐसी ऐसी बातें मैं आपको बता सकती हूँ, okay? But the main point is आप लोग इम्प्लीमेंट क्या कर रहे हैं। Implementation is very important guys, है ना? सो, अभी हम एक एक्टिविटी करते हैं। जैसे मैं जानती हूँ कि आप सभी लोगों को एक्टिविटीज काफी पसंद होती है। सो, अभी हम एक एक्टिविटी करने जा रहे हैं and what's that activity? We should understand that कि हम सच में ऐसे रिस्पॉन्सिबिलिटी तो नहीं ले रहे हैं कि जिसमें हमारा ग्रोथ नहीं हो रहा है। अंडरस्टैंड कीजिए, आपको भी पाँच ऐसी बातें लिखना है जो हम गलत रिस्पॉन्सिबिलिटी ले रहे हैं। जैसे मैंने आपको बहुत सारी बातें बताई, उसमें से कुछ होगा निगेटिव सोचने की, ओवर थिंकिंग करने की, ब्लेम करने की, कुछ भी रिस्पॉन्सिबिलिटी हो सकती है। So you have to write it down, five things, five responsibility जो आप ले रहे हैं लेकिन वो गलत है। लिखिए, कम ऑन, देखना नहीं है स्क्रीन पे, लिखना है। डायरी निकालिए और लिखिए खुद के लिए। कम ऑन, कौन कौन सी रिस्पॉन्सिबिलिटी आप ले रहे हैं जिससे आपका नुकसान हो रहा है, लिखिए, जिससे आप और पीछे जा रहे हैं। जैसे ही आपका हो जाता है लिखिए डन, देन हम लोग आगे बढ़ेंगे। कम ऑन।
जैसे ही आपका हो जाए बताइए done. Very good. Okay, I hope so you have done. आगे बढ़ते हैं। मैं आप लोगों से पूछ नहीं पाऊंगी बिकॉज और भी कुछ चीजों के बारे में आपको कुछ बातें बतानी है, ठीक है। एक होमवर्क मैं आपको देना चाहती हूँ जो आप जरूर से कीजिएगा, क्योंकि यहाँ पर ज्यादा टाइम नहीं है हमारे पास। आप लोग ऑलरेडी जानते हैं कि we have only 20 minutes now. तो मैं आपको होमवर्क दे सकती हूँ? यस, ऑलराइट। लिखिए, 5 ऐसी कौन सी रिस्पॉन्सिबिलिटी है जो आज से आप लेने वाले हैं जिससे आपका ग्रोथ हो। 5 रिस्पॉन्सिबिलिटी कौन सी आप लेने वाले हैं जिससे आपका ग्रोथ हो। डन। आपको जैसे भी समय मिलता है इस बारे में जरूर से होमवर्क कीजिएगा, ठीक है। और जो भी लिखेंगे आप उसे इंप्लीमेंट जरूर कीजिएगा गाइज, ओके। आप लोगों के लिए ग्रेट न्यूज ये है कि हमारा 2 दिन का workshop आ रहा है 4 और 5 दिसंबर को, उसको आप सभी को अटेंड करना है। बिल्कुल मत सोचिए कि कैसे होगा क्या होगा। 2022 को हम कैसे चेंज कर सकते हैं, अभी तक जो हमने इतने सालों में नहीं किया वो हम कैसे कर सकते हैं। ये 2 दिन के दौरान मैं आपसे डिस्कस करूंगी। रिकॉर्डिंग्स भी अवेलेबल हैं, लास्ट में मैं आपको उस बारे में बताती हूँ, ओके। तो बने रहिए, पूरी तरह से अलर्ट रहिए। अभी हम 2 क्वालिटीज के बारे में और भी बातें करते हैं, फिर मैं आगे बढ़ती हूँ। आप लोगों के लिए एक ग्रेट न्यूज देना चाहती हूँ कि मेरा ऑलरेडी यूट्यूब चैनल चलता है, ठीक है। I have already YouTube channel जिसमें बहुत सारे सेशंस ऑलरेडी अपलोडेड हैं, ठीक है। तो किस तरह से चैनल है मैं आपको जरूर से दिखाना चाहूंगी। ऑलमोस्ट लोगों ने आ, किया हुआ है सब्सक्राइब, बट जिन लोगों ने नहीं किया है मैं आपको अभी चैनल का लिंक दे दूंगी। So this is my YouTube channel. आप इसमें जाएंगे वीडियोस में तो बहुत सारे सेशंस है। शक्ति बुक के ऊपर सेशंस है, फिर हमने इसके पहले जादू किताब के ऊपर सेशंस लिए थे, उसके पहले आप बहुत नीचे नीचे जाओगे तो आपको पता चलेगा इधर बहुत सारे इंटरव्यूज हैं मैजिकल morning कम्युनिटी के बारे में, money मैनिफेस्टेशन प्रोग्राम के बारे में। फिर आप और भी जाओगे तो आप यहाँ पर देख पा रहे होंगे डे 31, डे 30, डे 25, ये सारा सेल्फ ट्रांसफॉर्मेशन मास्टरी के सेशंस है। तो इसे जरूर से देखिएगा। आने वाले समय में हम लोग आपके लिए बहुत सारी अच्छी अच्छी बातें लेकर आ रहे हैं। तो मैं चाहती हूँ, एक मिनट दे रही हूँ आपको, आप लोग यहाँ पर सब्सक्राइब कर सकते हैं मेरे चैनल को। Okay, you can subscribe my channel. आपको यूट्यूब का लिंक मैंने शेयर किया हुआ है, आप वहां पर जाके सब्सक्राइब कीजिए। और जो लोगों ने ऑलरेडी किया है सब्सक्राइब, वो लोग यहाँ पर लिख सकते हैं done, so that I will understand कि आप लोगों ने किया है, ठीक है। और जैसे आप लोगों का सब्सक्राइब हो जाता है, आप लोग यहाँ पर आकर बताइए डन। ओके, ये चैनल आप लोगों के लिए बनाया गया है। Okay, this is not for me, this is for you guys. आप लोगों के लिए बनाया गया है। इसमें ढेर सारे मेडिटेशंस आपको मिलेंगे, जितने भी हमारे बहुत सारे सेशंस होते हैं वो आपको मिलेंगे। इवन ये जो रिकॉर्ड हो रहा है सेशन, ये भी यूट्यूब पे अपलोड होने वाला है, तो ये भी आप बाद में देख सकते हैं। So YouTube channel is very important. ये यूट्यूब चैनल आप एक यूनिवर्सिटी समझ सकते हैं जहां पर सारी चीजों का नॉलेज मिलता है आपको। पैसों के बारे में आप सीखेंगे, मन को शांत कैसे रखा जाए इस बारे में आप सीखेंगे, खुश कैसे रखना है अपने आप को इस बारे में आप सीखेंगे, और भी बहुत सारी बातें। और अगर आप हमारी कम्युनिटी से जुड़ना चाहते हैं तो मैं डिस्क्रिप्शन में अपना कॉन्टैक्ट नंबर भी डाल दूंगी, उसमें भी आप संपर्क कर सकते हैं, ठीक है। सो जरूर से सब्सक्राइब कर लीजिए चैनल को, because this is the channel just for you guys, not for me, ठीक है। This is the for you. Thank you so much. आगे बढ़ते हैं, अब ध्यान दीजिए जो मैं आपको बातें बता रही हूँ। नंबर फिफ्थ सीक्रेट के बारे में हम बात करने जा रहे हैं। What is this? Number fifth secret is very very important, जो हर एक सफल इंसान ने अपने जिंदगी में अप्लाई किया है। What is this? So that is simply commitment. Okay, commitment. Commitment में बहुत सारी चीजें आती है। ओके, हम कैसे पता करें कि हम कमिटेड है या नहीं? तो उसके कुछ सिंपल फॉर्मेट्स हैं जो मैं आपको दे रही हूँ यहाँ पे। नंबर वन, हमें अपने आप से और इस पूरी दुनिया से प्रॉमिस करना पड़ता है। किस बारे में? जो भी आप करना चाहते हैं।
ओके, नंबर टू, जब भी आप कमिटेड रहते हैं तो आपको कंक्लूजन मतलब फोकस्ड, कौन सी चीज के ऊपर आपको फोकस्ड करना है, शार्प, लेजर शार्प आपका फोकस होना चाहिए। It means you are committed. Number three, competence. आप किसी भी चीज को कंप्लीट कर रहे हैं या नहीं, टिक मार्क जो हम लगाते हैं, अगर मैं आपको बहुत ही सिंपल भाषा में समझाऊं कि आपका खुद के साथ कंपटीशन होना चाहिए। <clears throat> इस चीज को मैं इस तरह से लेती हूँ कि हमने अपना रिकॉर्ड ब्रेक किया है क्या, ये हमें देखना है। आपका बिहेवियर, आपके बिहेवियर में आप चेंजेस ला रहे हो या नहीं, ये आपको देखना पड़ेगा। अगर आपका बिहेवियर पहले जैसे ही है, पहले जैसे निगेटिव है, दूसरों को ब्लेम करने वाला बिहेवियर है, बस वैसे ही रहोगे फिर आप। अगर आप कमिटेड हो, अगर आप सफल बनना चाहते हो, तो आपको बिहेवियर चेंज करना पड़ेगा, है ना। ट्रस्ट, क्या आपके ऊपर लोग ट्रस्ट कर पा रहे हैं? अगर कर पा रहे हैं that means you are amazing person, है ना। आप कहीं ना कहीं कमिटमेंट निभा रहे हैं। अगर ट्रस्ट नहीं कर पा रहे हैं तो कहीं ना कहीं जरूरत है कि लोग आपके ऊपर ट्रस्ट करें, है ना। ये सारी बातें जब होती है तो आपको पता चलता है कि आप कहीं ना कहीं सक्सेस के टुवर्ड्स आगे बढ़ रहे हैं। ओके, आप चाहे तो इसका, um, you know, स्क्रीनशॉट ले सकते हैं ताकि आपको याद रहे कि व्हाट इज कमिटमेंट, कमिटमेंट के कौन-कौन से पिलर्स होते हैं। You can take the screenshot now और इसके ऊपर आप काम कर सकते हैं। ओके, कमिटमेंट, ठीक है, ये सारी बातें कमिटमेंट में रहना चाहिए। अब हम आगे बढ़ते हैं। कमिटमेंट के ऊपर हम बात क्यों कर रहे हैं? क्योंकि दोस्तों अभी मैं within a short period of time अपनी स्टोरी आपसे शेयर करूंगी, ताकि जो लोगों को मेरी स्टोरी नहीं पता है उन लोगों को भी पता चले कि exactly what is my story. Commitment, जब मैं पहले कुछ इस तरह से दिखा करती थी, पहले बिल्कुल खुश नहीं थी, है ना, लाइफ में क्या करना है कुछ पता नहीं था, बोलना नहीं आता था, कॉन्फिडेंस की बहुत ज्यादा कमी थी, कुछ सपोर्ट नहीं था, कैसे आगे बढ़ना है किसी भी प्रकार का कुछ भी नॉलेज नहीं था। इवन दो मैं लोगों की मदद तो करना चाहती थी, पहले से ही मेरे अंदर ये भाव है, ओके, बट कैसे करना है, क्या करना है, कैसे आगे बढ़ा जाए, कुछ भी नहीं पता था। ओके, मेरे साथ मेरे भाई भी हैं दीपक जैन, हम दोनों मिलकर अनोखा ब्रेन करके हमारा वेंचर है जिसको हम रन करते हैं और हमारे साथ बहुत सारी टीम जुड़ी हुई है जो लोगों की हेल्प कर रहे हैं। ओके, तो ये अभी हो रहा है, पहले नहीं होता था, पहले हमें पता नहीं था कि कैसे आगे बढ़ना, बिल्कुल कॉन्फिडेंस नहीं था, कुछ नहीं था। आप देख सकते हैं यहाँ पर फोटोग्राफ्स। ओके, एक और फोटो दिखाती हूँ आपको। इस पूरी भीड़ में आप मुझे देख सकते हैं सर्कल के अंदर। ओके, कुछ इस तरह से दिखा करती थी, पहले सर्विंग करने का काम किया करती थी, देन हेल्थ में बहुत सारे इश्यूज थे गाइज, बहुत सारे इश्यूज थे, हमेशा तबीयत खराब हो जाती थी।
ओके? और ऐसा नहीं है कि डॉक्टर्स को नहीं दिखाया, डॉक्टर्स को भी दिखाया, बहुत सारे डॉक्टर्स को दिखाया, इतना सारा पैसा लगा दिया हेल्थ में, बट फिर भी हेल्थ ठीक नहीं हुई थी। क्यों? क्योंकि मन में प्रेशर, तो हेल्थ कहाँ से ठीक होगी, है ना? बट जैसे जैसे आगे बढ़ती गई, बहुत सारी चीजों को हमने सीखना शुरू किया, वैसे वैसे मैं आपको जरूर से बताना चाहूंगी दोस्तों, आज की सिचुएशन ऐसी है कि अभी कॉर्पोरेट लेवल पे भी हमारे प्रोग्राम्स चलते हैं। मुझे खास तौर से बुलाया जाता है लोगों के मन को शांत कैसे रखा जाए, इसलिए मुझे इनवाइट किया जाता है बड़े-बड़े कंपनीज में कि लोगों को मेडिटेशन में करवा के लो, लोगों को बताओ कि आपका मन आपको शांत रखना है, नो डाउट आपको कमिटमेंट करना है, आपको रिस्पॉन्सिबिलिटी लेना है, सारी चीजें करो, बट मन में स्ट्रेस रखकर कुछ नहीं होता है। ये सारी चीजें सिखाने के लिए मुझे बुलाया जाता है। ऑनलाइन में हमारे काफी सारे प्रोग्राम्स चलते हैं गाइस, ओके? ऑनलाइन में हमारे काफी सारे प्रोग्राम्स चलते हैं। सबसे पहला प्रोग्राम जिससे मैंने मैं शुरुआत की थी magic, I mean online की, जिसका नाम है मैजिकल morning कम्युनिटी, जो हमारा morning में छह बजे से सात बजे तक चलता है, ओके? पिछले डेढ़ दो साल से हमारा चल रहा है, सक्सेसफुली रन हो रहा है, बहुत लोगों का काफी अच्छे अच्छे रिजल्ट आ रहा है। दूसरा हमारा प्रोग्राम चलता है विजन बोर्ड मास्टरी। आप अपना विजन बोर्ड दो दिन में कैसे बना सकते हैं, इसका हमारा workshop चलता है। ऐसे छोटे छोटे बहुत सारे वर्कशॉप्स चलते हैं, money के related workshop and lots of things. आप जब आओगे कम्युनिटी में पता चलेगा। सबसे मेन प्रोग्राम हमारा चलता है money मैनिफेस्टेशन मास्टरी, पैसों के बारे में अपनी सोच को कैसे बढ़ाया जाए, अमीर कैसे बनना, उस बारे में हमारे प्रोग्राम्स चलते हैं। तो ऐसे लॉट्स ऑफ प्रोग्राम्स हमारे चलते हैं। सो ये सब अभी पॉसिबल हो पा रहा है, पहले था क्या? नहीं। जब मैंने कमिटमेंट लिया कि मुझे कुछ करना है यार जिंदगी में, ऐसे ही जन्म नहीं हुआ, लोगों के लिए एक इंस्पायर्ड गर्ल के रूप में मुझे बनना है, है ना। दो हजार, I mean जब मैं 18 इयर्स की थी, ठीक है, जब मैं 18 इयर्स की थी तब मैं सोचती थी कि यार मुझे ना खुद की कंपनी ओपन करना है, मैं बिजनेस वुमन बनना चाहती हूँ, ओके। और अभी ऐसी हालात है कि मैं कंपनी के डायरेक्टर हूँ, okay. So this is very proud feeling. जो आप सोचते हैं, जिसके लिए आप कमिटेड होते हैं, वो होता है गाइज, थोड़ा सा समय लगता है। लोग पता है हार मान जाते हैं कि मैम कमिटेड तो हम बहुत पहले से हैं, बट अभी तक कुछ नहीं हो रहा है, तो मैं कमिटमेंट तोड़ रहा हूँ, सारी चीजें मैं खत्म कर रहा हूँ, मुझे कुछ नहीं करना जिंदगी में, जैसा निकालना है वैसे निकालूंगा मैं जिंदगी। तो ऐसे लोग कभी नहीं आगे बढ़ पाएंगे, है ना। आपको कमिटमेंट लेना पड़ेगा, जिद्दी बनना पड़ेगा आपको सक्सेस के टुवर्ड्स, ठीक है। जब आप जिद्दी बनते हैं, कमिटमेंट हो जाते हैं, बहुत ज्यादा जिद्दी कि मुझे कुछ तो करना है बेस्ट, तब जाके लाइफ में बदलाव आते हैं। अब मैं आपसे एक सवाल पूछती हूँ, आप में से कितने लोग हैं जो लोग ये चाहते हैं कि अभी तक जितनी भी आपकी एज होगी 2021 तक, ओके, जब से आपका जन्म हुआ इस दुनिया में तब से लेकर अभी 2021 तक जो आपने नहीं किया आपकी बहुत सारी ख्वाहिशें होगी ना, आपके बहुत सारे सपने होंगे, बहुत कुछ करना चाहते हैं आप, अपने आदतों में बदलाव लाना चाहते हैं, कुछ स्किल्स को आप सीखना चाहते हैं। तो जो आपने 2021 तक नहीं किया, ध्यान से सुनिए मेरे सवाल को, स्ट्रेट बैठ जाएंगे सभी लोग, come on, very good. So 2021 तक जो भी आपने नहीं कर पाए, क्या आप लोग तैयार हैं 2022 में अपनी दुनिया बदलने के लिए? बताइए, come on, tell me fast. मैं आपकी मदद करने के लिए आई हूं दोस्तों, दिल से मदद करना चाहती हूँ आपकी। दो दिन का workshop जरूर से आपको अटेंड करना है, जिसमें आपको मैं बताऊंगी कमिटमेंट लेटर कैसे लिखा जाता है। ओके, आप 2022 का कमिटमेंट लेटर लिखने वाले हैं एक बहुत ही इजी फॉर्मेट में, वो मैं आपको पूरा फॉर्मेट दूंगी, है ना। तो 2022 को अगर आप बहुत ही धमाकेदार बनाना चाहते हैं तो आपको कमिटेड पर्सनालिटी बनना पड़ेगा। कमिटेड पर्सनालिटी जब आप बनते हैं तो ही आपके लाइफ में रिजल्ट आते हैं। Okay, how much you are committed toward success, इसी से बहुत सारी चीजें तय होती है। ओके, सो आज हमने सेकंड क्वालिटी के बारे में बात की, that is fifth quality. कल हमने तीन क्वालिटी के बारे में बात की, आज हम अगेन तीन क्वालिटीज के बारे में बात कर रहे हैं, जिसमें से फिफ्थ नंबर की क्वालिटी है कमिटमेंट। आप लोगों को कमिटमेंट रहना पड़ेगा खुद के लिए, खुद की जिंदगी के लिए। ओके, एंड then हम लोग आगे बढ़ रहे हैं quality number six, secret number six. अगर आप अपने अंदर ट्रांसफॉर्मेशन लाना चाहते हैं, व्हाट्स that? Become observer. ये तो इतना शानदार है जिससे आप वाकई में बहुत आगे जा सकते हैं। ओके, बिकम ऑब्जर्वर। आप बोलेंगे कि मैम मैं तो इतना ऑब्जर्व करता हूँ सारे लोगों को कि मुझे सारे लोगों में बुराइयां दिख जाती हैं, मुझे सारे लोगों के बारे में बहुत कुछ। आप बोल रहे हो ऑब्जर्वर बनने के लिए, अरे मैं एक एक के बारे में बता सकता हूँ, आप पूछिए तो सही। <laughs> है ना, बहुत ज्यादा ऑब्जर्वर है ना आप लोग। I am not talking about that kind of observer, है ना। मैं यहाँ पर बात कर रही हूँ खुद के बारे में ऑब्जर्वर पर्सनालिटी बनना, किसी और के लिए नहीं। कोई और क्या गलतियां कर रहा है, अरे कोई कहीं जा तो नहीं रहा, ये हो गया वो हो गया, अरे बाजू में तुमको पता है क्या हुआ, अरे कल मेरे मामा जी का फोन आया था, उन्होंने बताया कि उसके घर में ना ये हो गया। हाँ, ये सब के लिए ऑब्जर्वर नहीं बनना है, इससे तो जिंदगी बर्बाद हो जाएगी। ऑब्जर्वर बनना है हमें खुद के लिए, है ना। That is secret number six. हमें खुद के लिए सेल्फ ऑब्जर्वर बनना है। What is the meaning? Self observation is very very important.
ओके, सेल्फ ऑब्जर्वेशन, बाहर की दुनिया को हमें ऑब्जर्व करना है, वो भी मैं आपको सिखाऊँगी आगे चलकर कैसे करना है, बट सबसे पहले सेल्फ ऑब्जर्वेशन करना हमें सीखना पड़ेगा दोस्तों, बहुत इंपॉर्टेंट है। इस दुनिया के सभी सक्सेसफुल लोग सेल्फ ऑब्जर्वर हैं। Do you know that? खुद को इतना ऑब्जर्व करते हैं वो, इतना ऑब्जर्व करते हैं। और इस बारे में मैंने आपको उस दिन बताया था, अगर आपने सेशन अटेंड किया होगा, है ना, कि आपको सबसे ज्यादा खुद के ऊपर फोकस करना है। ठीक है, यहाँ पे जितने भी महान लोगों को आप देख रहे हैं स्क्रीन पर, इन लोगों ने खुद के ऊपर फोकस किया, ऑब्जर्वर बने वो, सेल्फ ऑब्जर्वर, कि मैं अपने अंदर कैसे बदलाव लाऊं। खुद से पूछते रहे कि और क्या, और क्या, व्हाट्स नेक्स्ट। इस तरह की पर्सनालिटी आप लोगों को बनना पड़ेगा। जब आप इस तरह की पर्सनालिटी बनते हैं तब जाके लाइफ में बहुत सारे चेंजेस आने शुरू हो जाते हैं। Okay, so number 6 quality is self observation, self observer, है ना, बिकम ऑब्जर्वर, मतलब कि देखरेख करना। सिंपल सी भाषा में अगर मैं आपसे कहूं, देखरेख करना खुद की। घर में तो देखरेख करते हैं। अच्छा, मैं आपको एक सवाल पूछती हूँ, आपके घर पे तिजोरी होगी, है ना, जहाँ पर आप लोग पैसे रखते होंगे। कितने लोगों के घर पे है तिजोरी? अच्छा, पर्स तो होगा आपके पास, है नहीं है? आप लोग उसकी कैसे देखरेख रखते हो? अरे बराबर है ना, पैसा संभाल के तो रखा है ना, <laughs> कैसे देखरेख रखते हैं? तो मैं आपको एक चीज बताती हूँ, जितना आप देखरेख अपने पैसों की रखते हैं ना, उससे कई गुना ज्यादा, हजार गुना ज्यादा जब आप खुद की देखरेख करने लग जाओगे तो आप आगे बढ़ने लग जाओगे, है ना। बहुत बड़ी बात कही। हम लोग पैसों के बारे में इतना डरते हैं कि कहीं चोरी ना चली जाए। ओ, हम लोग अपने बारे में कब ऑब्जर्व करेंगे ऐसी चीजें कि कहीं मेरा ये निगेटिव थॉट मेरा लॉस तो नहीं कर रहा है? कब पूछेंगे अपने आप से, कहीं मेरी ये आदत गलत ना हो जाए जिससे मेरी जिंदगी बर्बाद हो जाए, मैं बिल्कुल नहीं करने वाला ये, ऐसा कब करेंगे हम, है ना। So the very important point is, हमें सेल्फ ऑब्जर्वर पर्सनालिटी बनना पड़ेगा। This is very very important, okay, very very important, okay. So यहाँ पर 3 सीक्रेट्स के बारे में मैंने आपसे आज शेयर किया और मुझे बहुत मजा आया क्योंकि आप लोगों ने बहुत ही ध्यानपूर्वक मेरी बातों को सुना। अब मैं आपसे बहुत इंपॉर्टेंट बातें शेयर करने जा रही हूँ आने वाले 10 मिनट में। How many of you ready? Come on, how many of you ready?
Thank you. जो भी आप यहाँ पर सीख रहे हैं उसे आपको इंप्लीमेंट करना पड़ेगा, ठीक है। नंबर टू, अभी तक आपने जो कुछ नहीं किया 2022 में आप ऐसा कुछ करके दिखाओ जो अभी तक वाकई में आप सिर्फ सोचते रह गए। नंबर थ्री, अपनी आदतों में इतना परिवर्तन ला लो कि ये कुदरत भी परेशान हो जाए आपको सफल बनाने के लिए। नंबर फोर, यहाँ पर अनोखा ब्रेन में जितने भी प्रोग्राम्स हम लोग करवाते हैं, चाहे वो दीपक सर का प्रोग्राम हो, सचिन सर का प्रोग्राम हो, आकाश गुप्ता जी का प्रोग्राम हो, कोई भी पर्सन, रितेश सर का प्रोग्राम हो, मेरा प्रोग्राम हो, योगेश जी का प्रोग्राम हो, अभी तो बहुत टीम बढ़ रही है हमारी, कोई भी प्रोग्राम हो, एक भी प्रोग्राम को मत छोड़िए गाइस। ओके, मुझे बहुत सारे लोग पूछ रहे थे कि मैम आपका मेडिटेशन कैंप कब आ रहा है, तो उस बारे में भी एक प्रोग्राम हम लेकर आएंगे जिसमें आपको डिटेल समझाया जाएगा, because इस बार का कैंप हम लोग बहुत अलग तरीके से डिजाइन किए हैं। ओके, तो जो भी प्रोग्राम्स हम लेकर आते हैं, एक भी प्रोग्राम मत छोड़ो, जो भी प्रोग्राम होता है वो सारे अटेंड करो और उसमें से अपनी जिंदगी को बेहतर बनाओ। समझ आ रहा है? नेक्स्ट पॉइंट, अपने आप को हम जिस तरह का पर्सन देखना चाहते हैं, तो जो पर्सन हम देखना चाहते हैं अपने आप को, उसके अंदर कुछ तो क्वालिटीज लाना पड़ेगा, तब जाके हम वैसे बनेंगे, यस और नो। तो वो पर्सन बनने के लिए, जिस तरह का पर्सन हम देख रहे हैं अपने आप को, वो पर्सन बनने के लिए पूरी जान लगा दो। So these are some points from my side for today, जिसके ऊपर आपको काम करना है। Got the point? आज का सेशन कैसा लगा बाय the way आपको? अच्छा लगा? बहुत सारी बातें हमें समझ में आई? Yes. Now.